जैसा कि आप पिक्शर में देख पा रहे हैं कि आज हम लोग मरश के बारे में बात करने वाले हैं commonly हम लोग इसको काली मरश बोलते हैं आप कहां क्या बोलते हैं कॉमेंट करके जरूर बताईएगा इसका बोटानिकल लेम होता है पाइपर नाइगरम और इसकी जो फैमिली है वो है पाइपर एसी इसका मुख्य कर्म होता है दीपन ऐसे कई दरवे हैं जिनका मुख्य कर्म दीपन होता है अगर गुण की बात करें तो ये लगू और तीक्षन होता है, साथ में इसमें कटू रस होता है, कटू विपाक और उश्न वीरिय का होता है, इसका जो प्रियोज अंग होता है वो होता है फल और योग तो आप सभी को पता है तुरी कटू में पाया जाता है, अगर आप चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा